Hi everyone, this is Kushal Chaudhary from the SHIKSHA Educators. ये ethics का हमारा नौवां लेक्चर है और इसमें आज हम बात करने वाले हैं कि नैतिक व्यवस्था क्यों जरूरी है। देखिए, नैतिक व्यवस्था जरूरी है ताकि समाज की व्यवस्था बनी रहे, ताकि समाज का अस्तित्व बना रहे। दूसरा, ये समाज व्यवस्थित रूप से चलता रहे। और तीसरा है समाज के विकास के लिए। देखिए, एक मनोवैज्ञानिक थे थॉमस हॉब्स, उनका कहना है कि मनुष्य जो है मूलतः स्वार्थी होता है, चाहे वो कोई भी इंसान है, सब स्वार्थी होते हैं। जैसे मान के चलो कोई इंसान है, स्वार्थ सभी लोगों का अलग-अलग हो सकता है। और स्वार्थ किस चीज़ से जुड़ा होता है? इंसान के सुख से। सुख प्राप्ति ही जीवन का अंतिम उद्देश्य है। अलग-अलग धर्मों में, अलग-अलग विचारों में इसको अलग तरीके से डिफाइन किया गया है, अलग-अलग फिलॉसफी में इसको अलग माना गया है। लेकिन इंसान का जो अंतिम उद्देश्य है वो सुख ही है। कहीं पे इसको कैवल्य कह दिया गया है, कहीं पे इस पे निर्वाण की प्राप्ति कह दिया है, कहीं पे इसको मोक्ष प्राप्ति कह दिया गया है। लेकिन अंतिम जो उद्देश्य है ना जीवन का, वो सुख प्राप्ति ही है। इसीलिए इंसान स्वार्थी है। अब क्यों है सुख प्राप्ति? मैं देखो, जैसे कोई भ्रष्ट आदमी है, हो सकता है उसको पैसा कमाने में सुख की अनुभूति होती है। अंतिम पैसा किस लिए कमा रहा है? उसको सुख की अनुभूति होती है, अपनी अच्छी लाइफ स्टाइल चाहता है वो, और उसके लिए वही सुख है। वहीं पे कोई इंसान है जिसके पास पैसे का कोई मतलब ही नहीं है, वो दूसरे लोगों की मदद करता है, उसको दूसरे लोगों की मदद करने से क्या मिलता है? सुख की प्राप्ति होती है, आनंद की प्राप्ति होती है। हर इंसान के सुख के मायने अलग-अलग हो सकते हैं। जरूरी नहीं कि भोग विलास का जो सुख है वही सुख हो। जो चीज इंसान को सबसे ज्यादा अच्छा फील कराए, मतलब कि उसको आत्मसंतुष्टि प्रदान करे, वही सुख है। जैसे थॉमस हॉब्स तो ये कहता है कि माँ भी स्वार्थी होती है, मूलतः स्वार्थी होती है। हाँ, लेकिन माँ का क्या है? माँ को दूसरी चीजों में इतना सुख नहीं मिलता जितना सुख त्याग करने में मिलता है अपने बच्चे के लिए। तो माँ के लिए है तो स्वार्थ ही, क्या सुख। वो स्वार्थ किससे जुड़ा हुआ है? त्याग से। वहीं एक सैनिक है जो देश प्रेम में लिप्त है, उसके लिए बलिदान का सुख सबसे बड़ा सुख है कि मैं अगर देश के लिए मिट जाऊं तो मेरा जीवन अमर हो जाए, सफल हो जाए।
उसी तरीके से सभी लोगों के लिए सुख प्राप्ति के साधन अलग अलग हो सकते हैं। किसी को त्याग करने से मिलता है, किसी को पैसा कमाने से मिलता है, किसी को परोपकार से सुख की प्राप्ति होती है। यही मोक्ष है, यही आनंद है, यही जीवन का अंतिम उद्देश्य है, सुख प्राप्ति। तो थॉमस हॉब्स कहते हैं कि जो मनुष्य है वो स्वार्थी है और वासना और विवेक के अभिभूत है। समाज का अस्तित्व बना रहे ताकि स्वार्थी और वासना से अभिभूत जो लोग हैं इसकी व्यवस्था को कहीं बिगाड़ ना दें, इसीलिए नैतिक व्यवस्था जरूरी है। तो सबसे पहला पॉइंट है आपका, समाज की व्यवस्था बनी रहे, यानी कि समाज अस्तित्व में रहे। थॉमस हॉब्स ने कहा है कि स्टार्टिंग में जब एक सोसाइटी नहीं थी, जब समाज नहीं था, तो हर इंसान हर इंसान का दुश्मन था। Everyone was everyone's enemy, everyone's was everyone's enemy. हर इंसान हर इंसान का दुश्मन था। जब तक एक सोसाइटी नहीं बनी थी, सोसाइटी के कुछ मूल्य निर्धारित नहीं हो गए थे, तो इंसान एक ग्रुप में, एक झुंड में बैठना तक, बैठने तक से डरता था। क्यों उसको डरता कहीं पीछे वाला मेरे पे हमला ना कर दे, कुछ ऐसा ना कर। लेकिन अब ऐसा सोसाइटी बन गई है ना, और कुछ नैतिक मूल्यों पे हमने ऐसी सहमति बना ली है कि अगर हम एक साथ बैठेंगे, अगर हम रास्ते में जा रहे होंगे तो हम किसी को एक दूसरे को मारेंगे नहीं, छेड़ेंगे नहीं, रेस्पेक्ट करेंगे, तो हमने एक समाज विकसित कर लिया है। लेकिन उस दशा को सोचिए जब स्टार्टिंग में सोसाइटी डेवलप नहीं हुई थी, जब हर इंसान हर इंसान का दुश्मन था, कोई कानून नहीं था, कोई विधि नहीं थी, कोई नैतिक व्यवस्था नहीं थी, हर समय अराजकता का खतरा था हमेशा। इसीलिए हमने क्या बनाई, एक नैतिक व्यवस्था बनाई। और ये दो चार दस साल नहीं, इसमें पीढ़ी दर पीढ़ियों का वो लगा। स्टार्टिंग में उन्होंने डिसाइड किया कि हमको रहना साथ ही है, हम एक दूसरे पर हमला नहीं करेंगे। फिर अलग अलग झुंड बने, अलग अलग कबीले बने, फिर ऐसे ही बड़े बड़े राजतंत्र बन गए, और आज हम लोकतंत्र तक पहुंच गए। और आज सबसे बड़ा जो मूल्य है वो क्या है? निजता, प्राइवेसी। प्राइवेट लाइफ में कोई इंसान क्या करता है, इससे बड़ा मूल्य इस समय कोई नहीं है। ठीक है, अब देखिए समाज की व्यवस्था बनी रहे। अगर हम बात करें अफगानिस्तान के हालात की, अफगानिस्तान का देखिए सोशल ऑर्डर पूरी तरह बिगड़ चुका है। वहाँ पे औरतों की दशा बहुत खराब है, आदमी अपनी चला रहा है। कुछ लोग मॉडर्नाइजेशन की तरफ जाना चाहते हैं, जबकि कुछ रूढ़िवादी लोग हैं जो धार्मिक प्रवृत्ति के हैं बहुत ज़्यादा, वो उसको उसी तरीके से चलाना चाहते हैं। तो ये सोशल जो ऑर्डर था ना, ये बिगड़ गया है, और एक सोशल ऑर्डर चाहिए समाज को चलाने के लिए। अगर ये सोशल ऑर्डर नहीं रहेगा, एक व्यवस्था नहीं रहेगी कि हाँ ये आपका कार्यपालिका है, ये आपकी विधायिका है और ये इस तरीके से है, ये इसके नीचे सैनिक है, हायरार्की है सैनिकों में, कौन किसकी बात मानेगा, सबसे ऊपर पीएम होगा, उसके नीचे ये होगा, सीएम होगा, फिर और मंत्री होंगे, फिर ये होंगे। तो ये एक ऑर्डर व्यवस्था बनी हुई है और एक दूसरे की रेस्पेक्ट कर रहे हैं, एक दूसरे को हमने ड्यूटीज लिख दी हैं, एक दूसरे के कर्तव्यों को हमने लिख दिया है, उसी के हिसाब से सब चल रहे हैं, तभी ये व्यवस्था बनी हुई है। लेकिन इसका फेलियर कहाँ पे हुआ? अफगानिस्तान में। अब देखिए अफगानिस्तान में क्या हुआ, अराजकता फैल गई। तो नैतिक व्यवस्था, पहली बात तो ये कि समाज की व्यवस्था बनी रहे, इसलिए नैतिक व्यवस्था बहुत ज्यादा जरूरी है। ऐसे ही हम किसी पर अटैक ना करते हैं, हमेशा बड़ों का सम्मान करें, छोटों को भी प्यार से रखें, ये नैतिक व्यवस्था ही है। चोरी ना करें किसी के यहाँ पे जाके। इसके लिए हमने किस चीज का सहारा लिया? एक दो चीजें जो अपने पिछले लेक्चर में भी आई थी। एक तो हमने कुछ लॉज बना दिए, एक दूसरा सोसाइटी बना दी। कुछ चीजें सोसाइटी अपने आप निर्धारित करती है कि किस तरीके के एक्ट करने के सोसाइटी में रह के हमें। दूसरा कुछ लॉज बना दिए कि अगर इनका उल्लंघन करोगे तो तुम्हें सजा मिलेगी। तो कहीं ना कहीं समाज की व्यवस्था बनाने के लिए दो तरीके हमने अपना, एक सोसाइटी बना दी और दूसरा कानून बना दिया। उनके हिसाब से लोग चलते हैं और व्यवस्था भी चलती रहती है। अगला है आपका समाज को चलाने के लिए, वही सेम जो चीज अभी कही मैंने, समाज चलता रहे इसके लिए हमने क्या किया, लॉ बनाए। और दूसरा सोशल सैंक्शंस, सामाजिक नियंत्रण लगा दिया हमने। किस तरीके से लगाए? इसके लिए सबसे पहले हमने जब सोसाइटी बनाई तो सोसाइटी के लिए किस चीज की जरूरत होती है? सोसाइटी के लिए होती है कुछ ऐसे न्यूनतम साझा समर्थित मूल्य जिन पर पूरा समाज सहमत हो। जैसे कि हम कोई चोरी नहीं करेंगे, हम एक दूसरे के घर में नहीं कूदेंगे, बड़ों का सम्मान करेंगे, छोटों को प्यार से रखेंगे, एक उम्र तक हम बच्चे को पढ़ाएंगे अपने को, उसके बाद वो जॉब करेगा, उसके बाद हम उसकी शादी करेंगे। ये सारी क्या हैं? ये नैतिक मूल्य हैं ये सारे के सारे, इन पे हमें विश्वास है। वो इंसान फिर अपने आस पड़ोसियों का भी ख्याल रखेगा, माँ बाप को रखेगा, बीवी को अच्छे तरीके से रखेगा, बच्चे पैदा करेगा, उनको फिर से पढ़ाएगा वो, ना कि जानवरों की तरह कि बच्चे पैदा करके छोड़ दो, कहीं पे भी घूम रहे हैं, जिस पे मन करा उस पे अटैक कर दिया, जिसके यहाँ से उठाया उसके यहाँ से खा लिया। ऐसा नहीं होता ना। हमने समाज को चलाने के लिए एक सोसाइटी डेवलप की और ये थॉट कहा है दो मनोवैज्ञानिक Talkat पार्सन्स और रॉबर्ट किंग मार्टन, इनका मानना है कि समाज के नैतिक मूल्यों को हमने विश्वास और सहमति, उन पे नैतिक मूल्य जो न्यूनतम है उनको माना। अब हमने शादी का प्रावधान हर सोसाइटी में किया है, न्यूनतम समर्थन, न्यूनतम समर्थन सोसाइटी का प्राप्त है, लेकिन हमने किसी को यह नहीं बताया कि आपको जो शादी करनी है इसी तरीके से करनी है। पति पत्नी हर समाज में रहते हैं, हर सोसाइटी में पति पत्नी है देखो, लेकिन शादी अलग तरीके से करते हैं, हर किसी का शादी करने का तरीका अलग है बिल्कुल। तो इसीलिए हमने, मैंने कहा कि न्यूनतम समर्थन मूल्यों पर सहमति शादी करनी है, ये नहीं कि हमने उच्चतर स्तर बनाया कि नहीं नहीं इसी तरीके से शादी करनी है तभी शादी मानी जाएगी ना।
दूसरी बात, कानून। देखिए, दो विचारधाराएं जिन पे हम बात कर चुके हैं, एक थी डीऑन्टोलॉजी, दूसरी थी टेलियोलॉजी। अब देखिए, हर इंसान के पास इतनी बुद्धि और इतना विवेक नहीं है कि हर इंसान अपने बारे में या समाज के बारे में इतना अच्छे से सोच सके कि कौन सी चीज़ समाज के लिए अच्छी है और कौन सी चीज़ बुरी है, किसकी तरफ हमें जाना है और किस धर जाने से हमें बचना है। तो ऐसे लोगों के लिए सरकार ने, ऐसे लोगों के लिए सोसाइटी ने क्या किया है, कुछ कानून बना दिए हैं, कुछ नियम बना दिए हैं, उन्हीं पे लोगों को चलना है ताकि सभी का विकास हो सके, वो इंसान अपना भी विकास कर सके और दूसरे समाज में भी कुछ योगदान दे सके। ऐसे लोगों के लिए जब रास्ता बना दिया है ना, उसी पे चलना है उनको। इसी रास्ते को कहते हैं डीऑन्टोलॉजी। और समाज के 90% लोगों के लिए डीऑन्टोलॉजी सबसे बेस्ट रास्ता है। अब जो सरकार ने कानून नियम निर्धारित किए हैं, जो सोसाइटी ने और सरकार ने, उनको फॉलो करिए और उन पे चलिए आप। बाकी 10% लोग समाज में हमेशा से ही ऐसे रहते हैं जो मतलब बौद्धिक रूप से बहुत ज़्यादा सक्षम होते हैं, उनके ऊपर ये रूल और रेगुलेशंस काम नहीं करते। क्यों? क्योंकि यही तो वो हैं जो कल को नए नैतिक मूल्य गढ़ेंगे, नए रूल्स बनाएंगे। जैसे मान के चलो अभी सोसाइटी हमारी थोड़ी सी रिजिड है। हम अगर बात करें समलैंगिकता की, तो 90% में से करीबन 70% सोसाइटी ऐसी है जो इस मूल्य को नहीं अपना सकती अभी भी। नहीं नहीं, समलैंगिकता तो गलत है, यही कहेंगे। लेकिन वो 10% लोग ऐसे हैं, वो समझते हैं कि निजता का भी एक अधिकार होता है अपना, निजता का अधिकार होता है अपना, और इंसान अपनी प्राइवेट लाइफ में क्या करता है क्या नहीं करता, हमें इस बात से कोई मतलब नहीं, वो उसका पर्सनल राइट है। तो उसने नया पैमाना बनाया ना। कभी मान के चलो आज से करीबन 400-500 साल पहले दास प्रथा थी, सती प्रथा थी बहुत ज्यादा, और 90% लोग उसको फॉलो भी करते थे। क्यों? उसका लॉ इसी तरीके का था। लेकिन समाज में 10% लोग ऐसे हुए जिन्होंने इन लॉज को, इनके जो कमियां थी उनको समाज को समझाया और इस सोसाइटी में सुधार किया। आज दास प्रथा खत्म हो गई, सती प्रथा खत्म हो गई। उसी प्रकार से हो सकता है वो 90% लोग आज भी समाज में कुछ ऐसी कमियां हैं जिनको नहीं देख पा रहे हैं, तो हमें उन 10% लोगों को भी उतनी ही जरूरत है जितनी 90% लोगों की है जो रूल फॉलो कर रहे हैं, ताकि आज की जो सामाजिक बुराइयां हैं इनको दूर किया जा सकता। महिला की स्थिति को देख लो, पहले इतनी अच्छी नहीं थी लेकिन धीरे धीरे सुधरती जा रही है। अगर पूरा रूल और रेगुलेशन उसी तरीके से चल रहा होता जैसे 90% लोग फॉलो कर रहे हैं और उनमें कोई सुधार करने वाला नहीं होता, तो क्या महिला की स्थिति आज जितनी अच्छी है उतनी अच्छी हो पाती? नहीं हो पाती। लेकिन उन 10% लोगों का ही वो है, तो वो भी समाज के लिए बहुत जरूरी है। और ये डीऑन्टोलॉजी बहुत जरूरी है। वो 10% लोग, वो उनको बोलते हैं टेलियोलॉजी, जो आपके नीति निर्माता हैं। जैसे कि जेएनयू में कह सकते हो आप, अमेरिका के हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में कह सकते हो। दोनों बहनें हैं एक तरीके से।
ठीक, अगला है आपका समाज के विकास के लिए। देखिए, विकास के होते हैं तीन चरण। सबसे पहले होगा ग्रोथ, फिर दूसरा होता है डेवलपमेंट और तीसरा होता है प्रोग्रेस। ग्रोथ में क्या है, सबसे पहले अपने पास धन, धन की मान की जीडीपी भारत की बढ़ रही है, मान के चलो किसी देश की ग्रोथ की बात करी जाए तो जीडीपी आपकी बढ़ रही है नंबर्स में, ठीक है, हर इंसान की इनकम बढ़ रही है इस तरीके से। दूसरा है डेवलपमेंट। डेवलपमेंट का मतलब है कि जीडीपी तो बढ़ ही रही है, ये तो अनिवार्य शर्त है कि आपकी ग्रोथ तो होगी होगी। दूसरा ये होगा कि उसका डिस्ट्रीब्यूशन भी हो रहा है थोड़ा सा और क्षेत्रों में, जैसे शिक्षा के क्षेत्र में बहुत तेजी से भारत आगे बढ़ रहा है, जीडीपी के साथ साथ ग्रोथ के साथ साथ शिक्षा के क्षेत्र में अच्छे से काम हो रहा है, स्वास्थ्य के क्षेत्र में बढ़िया से काम हो रहा है। ये होती है आपकी ग्रोथ। फिर है प्रोग्रेस। प्रोग्रेस का मतलब होता है एक तरीके से growth plus development plus distributive justice, सबको समानता के साथ उसका जो बनता है, जितना पैसा, जितना सुविधाएँ भोगने का वो, जितना उसको सुविधाएँ मिलनी चाहिए वो भी उसको मिल रही है। ये होती है प्रोग्रेस। जैसे मान के चलो एक इंजीनियर जो दस लाख रुपए कमा रहा है, लेकिन वहीं पे इतना ही काम करने वाला अगर कोई झाड़ू लगाने वाला है वो भी इतना काम करता है, उसको मिल रहा है मात्र दो सौ रुपये पर डे, यानी कि छह हजार रुपये महीने। तो ये डिस्ट्रीब्यूटिव जस्टिस नहीं हुआ। पंजाब का आदमी एक तरफ पाँच लाख रुपए कमाता है, वहीं बिहार का या उड़ीसा का आदमी मात्र एक महीने में दो हजार या चार हजार रुपये कमा पाता है। तो ये कहीं ना कहीं प्रोग्रेस नहीं है। हाँ, प्रोग्रेस अब ये है कि टेक्निकल बंदा है वो पाँच लाख कमाता है, तो जो नॉन टेक्निकल है या अदर उसमें क्षेत्र में काम करने वाला वो भी तीन, साढ़े तीन, चार लाख तक कमा लेता है। तो ये होता है जब इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन हो जाए करीब करीब पेज का, तो इसको बोलते हैं प्रोग्रेस कर रहा है। इसकी देखिए तीन शर्तें हैं, इसके पीछे भी आपका पूरे तरीके से भूगोल काम करता है, विज्ञान इसके पीछे क्या है। मैक्स वेबर की एक बुक है Protestant ethics and the spirit of capitalism. देखिए, जब क्रिश्चियनिटी बनी थी उसके बाद क्या हुआ था कि यहूदी थे सबसे पहले, उसके बाद क्रिश्चियनिटी का विकास हुआ। क्रिश्चियनिटी दो गुटों में बट गई, पहला था, एक था प्रोटेस्टेंट और दूसरा था कैथोलिक। कैथोलिक जो थे, जो वेटिकन सिटी में है, कैथोलिक जो थे वो धर्म के कार्यों में लगे हुए थे, उनके लिए धर्म सबसे ऊपर था। प्रोटेस्टेंट जो थे इन्होंने ही कैपिटलिज्म, पूंजीवाद का विकास किया, ठीक है, और ये बहुत ज़्यादा आगे निकल गए। अगर आप देखो यूरोप में, वेस्टर्न यूरोप बहुत ज़्यादा समृद्धशाली है, वो किसका प्रभाव है? वो प्रोटेस्टेंट क्रिश्चियंस का प्रभाव है। अमेरिका में भी मोस्टली प्रोटेस्टेंट ही हैं, ये उन्हीं के कारण हो पाया है। अब अगर भारत की बात करें कि भारत में दशाएँ तो मौजूद थीं, भारत में अगर पूंजीवाद की दशाएँ करें तो भारत में पूंजीवाद की सबसे अनुकूल दशाएँ थी बाकी सब कंट्रीज के मुकाबले।
लेकिन यहाँ पे पूंजीवाद का विकास इतने अच्छे से नहीं हो पाया। इसके पीछे क्या कारण था? इसके पीछे सेम वही मनोदशा थी जो प्रोटेस्टेंट और कैथोलिक की थी। कैथोलिक पूजा पाठ वाले लोग थे तो भारत के लोग भी कैसे थे? धार्मिक प्रवृत्ति के लोग थे। यहाँ पे क्या समझते थे? यहाँ पे तो सबसे ऊपर ब्राह्मण, फिर क्षत्रिय, तीसरे नंबर पर वैश्य को रखा जाता, बनिए को रखा जाता था। और यहाँ की सोसाइटी मतलब समाज में इतनी ज़्यादा रूढ़ियाँ थी, जैसे कि विदेश यात्रा करना पाप माना जाता था भारत में। अब कोई व्यापारी बाहर तो जाना ही पड़ेगा ना, लेकिन अगर कोई बाहर चला गया, विदेश यात्रा किसी ने की समुद्र के रास्ते से, तो उसको पापी मान लिया जाता था। तो ऐसे में पूंजीवाद कहाँ से विकसित होगा? ब्याज पे पैसे देना पाप था भारत में, और आज भी ये दशा देखी गई है। बहुत सारे घरों में जहाँ पे थोड़े वैसे लोग हैं, पुराने रूढ़िवादी, वो आज भी पैसे ब्याज पे नहीं देते। उनका मानना है कि पाप पड़ेगा इस पे, ब्याज नहीं खानी चाहिए पैसों की। जो कि पूंजीवाद का तो ये भाई सबसे पहला लक्षण है, विदेश यात्रा करना, ब्याज पे पैसे को इन्वेस्ट करना, ठीक है। वहीं पे व्यापारियों को बहुत खराब समझा जाता था पहले। व्यापारी मतलब दो रुपए की चीज ला रहा है, यहाँ तीन में बेच रहा है, एक रुपया खा रहा है, उसको बोला जाता था ये बेईमान है। तो भारत में धार्मिक प्रवृत्ति इतनी ज्यादा थी, यही कारण है भारत में पूंजीवाद का विकास उस स्तर पे नहीं हो पाया। वहीं पे अगर प्रोटेस्टेंट की बात करें, जो वेस्टर्न आपका यूरोप है, वहाँ पे उनका विचार क्या था? उनका विचार था कर्म ही पूजा है। भाई कर्म करो, व्यापार भी एक कर्म था, वही पूजा है। और यही कारण है कि आज प्रोटेस्टेंट आपका अमेरिका और यूरोप कहीं ना कहीं उनके विकास के पीछे ये धार्मिक सोच भी बहुत मायने रखती है। और भारत के पिछड़ने के पीछे भी ये धार्मिक सोच कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा मायने रखती है कि हम उन देशों को टक्कर नहीं दे पाते, पूंजीवादी देशों को। दूसरा, भारत का जो पिछड़ने का जो सिलसिला है वो तैयार हुआ भारत की आज़ादी के साथ। भारत की आज़ादी के साथ पिछड़ने का सिलसिला चालू हुआ। किस तरह? देखिए, नेहरू जी थे, समाजवादी इंसान थे। उनके बाद इंदिरा गांधी, वो भी समाजवादी थी पूरी तरीके से, पूंजीवादी थे ही नहीं। इसने कहीं ना कहीं भारत का जो उस समय पे जो अंग्रेज यहाँ पे व्यापार करते थे, वो किस हिसाब से काम करते थे, समाजवादी हिसाब से या पूंजीवादी से? आज़ाद होने से पहले तो अंग्रेजों का ही शासन था ना। अंग्रेजों का अगर शासन था तो उस समय पे वो किस तरीके से काम करते थे? वो पूंजीवादी तरीके से काम कर रहे थे। तो जब पूंजीवादी तरीके से काम कर रहे थे तो हमने क्या किया, जैसे ही हमें उससे नफरत थी, नेहरू जी जैसे ही सत्ता में आते हैं, उन्होंने क्या अपनाया, उन्होंने समाजवाद को पकड़ लिया। इंदिरा जी आई, फिर उन्होंने समाजवाद को पकड़ लिया। तो भारत के जो पूंजीवादी तत्व थे ना, उनकी पूरी तरीके से कमर टूट गई कहीं ना कहीं।
इसने इसको उभरने का मौका नहीं दिया। अगर भारत में इसी तरीके से पूंजीवाद और स्वतंत्र तरीके से वो होता तो भारत आज हो सकता है कि थोड़े अलग लेवल पे खड़ा होता। लेकिन वर्तमान सरकार की अगर हम बात करें तो पिछले पाँच सात साल में अगर देखा जाए और इस सरकार की अगर आने वाले भविष्य में किसी चीज़ के लिए सबसे ज़्यादा पीठ थपथपाई जाएगी या इसको का अच्छा कहा जाएगा तो वो इसी तत्व में के बारे में, क्योंकि इस सरकार ने उद्यमशील उद्यम उद्यमियों का सम्मान ये नारा दिया है। उद्यमशीलता का इन्होंने सच में सम्मान किया है पहली बार, ठीक है ना। दूसरा, एक आपके कुमार मंगलम हैं, बहुत बड़े उद्योगपति हैं, उन्होंने कहा था कि भारतीय समाज में उद्यमियों का सम्मान नहीं होता, उनको गलत दृष्टि से देखा जाता है और मुझे बार बार ये साबित करना पड़ता है कि मैं एक बुरा इंसान नहीं। तो समझ सकते हैं कि भारत में उद्यमियों को कितने गलत दृष्टि से देखा जाता है। वहीं अगर आप अगर देखो, दो सर्वे हुए थे एक्चुअल में, एक अमेरिका में हुआ था, एक भारत में। भारत में कोई बच्चा अगर पढ़ा लिखा है बहुत ज़्यादा और आगे बढ़ना चाहता है, बहुत ब्रिलियंट माइंडेड है, भारत में उससे क्वेश्चन किया गया था कि आप जीवन में आगे क्या करना चाहेंगे, उसका जवाब हमेशा यही होता है आईएएस, पीसीएस, बहुत ज़्यादा ब्रिलियंट है, डॉक्टर, इंजीनियर, मतलब नौकरी करना चाहेगा वो बंदा, और मोस्टली आईएएस, पीसीएस। लेकिन अगर यही क्वेश्चन जब सेम अमेरिका में कहा गया था, भारत के 99% लोगों का कहना यह था, लेकिन अमेरिका में जब बात की गई तो अमेरिका में कहा गया कि एंटरप्रेन्योरशिप, मैं एक उद्यमी बनना चाहूंगा। अमेरिका के 99% लोगों का यही सपना होता है कि मैं कुछ ऐसा क्रिएटिव कर जाऊं, ऐसा स्टार्टअप लाऊं जो तहलका मचा दे पूरी दुनिया में। उनको ये छोटी मोटी चीजें नजर नहीं आती कि मेरे बस इंडिया के लोग सिर्फ सेटल होना जानते हैं, यही चाहते हैं, जीवन में कुछ चाहते ही नहीं कर्म करना आगे। बस किसी को क्या चाहिए, सरकारी नौकरी, चालीस हजार रुपये महीने आते रहे, बस काम ना करना पड़े हमें। लेकिन वहीं अमर अमेरिकन लोग थे, वो इतना आगे क्यों हैं? वो रिस्क लेना जानते हैं, वो पता है उनको चालीस हजार पे उनको एक नॉर्मल इंसान की तरह पैदा हो पैदा होके और ऐसे जीवन काट के नहीं मरना है। वो एक ऐसी कंपनी खड़ा, दूसरा गूगल खड़ा करना चाहते हैं, वो एप्पल की कंपनी खड़ा करना चाहते हैं, दूसरी दूसरी माइक्रोसॉफ्ट खड़ा करना चाहते हैं, ऐसे स्टार्टअप्स लाना चाहते हैं जीवन में। वहाँ के 99% लोगों की सोच यही है, ठीक है। तो ये हमारा था। अब देखिए, नैतिक व्यवस्था को हमने समझा कि समाज की व्यवस्था समाज को चलाने के लिए और सामाजिक विकास में हम पिछड़ क्यों गए, इस पे भी हमने थोड़ी सी बात की। ये कहीं ना कहीं इंसान की धार्मिक प्रवृत्ति है हमारे देश की, और कहीं ना कहीं सरकार की थोड़ी सी आलोचना भी कही जाएगी इस मामले में कि हम क्यों पिछड़ गए समाज में, समाज के विकास करने में, ठीक है। अब अगर बात की जाए कि देखो, जो इंसान भारत के काम करते हैं ना, वो काम तो कंप्यूटर भी कर सकता है आपका, उसकी भी प्रोसेसिंग सेम वही है, सिस्टमेटिक और ह्यूरिस्टिक। सिस्टमेटिक क्या होता है, इंसान होता है जो सजग होता है, किसी भी चीज़ का मूल्यांकन कर सकता है। मशीनों और इंसान में बस यही अंतर है। इंसान किसी चीज़ का एवोल्यूशन अच्छे तरीके से कर सकता है, लेकिन ह्यूरिस्टिक प्रोसेस में क्या होता है, उसको टालने की। कंप्यूटर उसको जो काम दे कर दे दो वो उसको करता रहेगा बस शानदार तरीके से। तो यही था आज हमने नैतिक व्यवस्था क्यों जरूरी है इसके सारे आयाम कवर किए। आई होप आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी और लोगों के साथ भी शेयर करें और बने रहें हमारे चैनल पर शिक्षा एजुकेटर पे।